नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं BL Sachiva. दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी खबर सुनाने वाला हूं जिसको सुनने के बाद और देखने के बाद आपका मन विक्षुब्ध हो जाएगा। दोस्तों देश में तो दलित लग रहा है कि किसी का बंधुआ मजदूर हो गया है, किसी का गुलाम हो गया है, जिसका जो मर्जी चाहे वो करते जा रहा है। दोस्तों देश के आजादी के सत्तर साल बाद सामंती जो ये कहते हैं कि अब आरक्षण खत्म कर देना चाहिए या फिर आरक्षण को आर्थिक आधार पर लागू कर देना चाहिए। दोस्तों आरक्षण को आर्थिक आधार पर लागू करवाने वाले क्या जाति का विरोध करते हैं? कभी नहीं करते हैं। लेकिन दलितों का शोषण जाति के आधार पर ही होता है। और ये मैं बात सदियों की नहीं कर रहा, मैं बात आज की कर रहा हूं। दोस्तों Rajasthan के कोटा में गणेश पंडाल के दौरान एक एससी समाज के लड़के को, यानी एक दलित समाज के लड़के को सामंती गुंडों ने नग्न कर कर पीटा और नग्न अवस्था में ही उसे नाचने पर मजबूर कर दिया। और यही नहीं बल्कि Uttar Pradesh के मैनपुरी में मंदिर के बाहर खेल रहे तीन दलित बच्चों से इन सामंतियों का मंदिर अशुद्ध हो गया और धर्म के दो ठेकेदारों ने उन तीनों दलित बच्चों को पेड़ में बांधकर बेरहमी से पीटा, जो आपके सामने है। और परिजनों के वहां पहुंचने के बाद मैटर पूछने पर उन्हें जाति सूचक गालियां दी गई। इस तरह की गुंडागर्दी हमारे देश में खुलेआम चल रहा है और सरकारें आंख बंद करके, कान बंद करके, मुंह बंद करके चुपचाप दलितों के ऊपर हो रहे अत्याचार का तमाशा देख रही हैं। मैं तो इन सरकारों से कहना चाहता हूं कि यदि दलितों पर अत्याचार नहीं रोक सकते तो कोई उपाय क्यों नहीं लाते एडोल्फ हिटलर की तरह, या तो गैस चैम्बर में डालकर दलित या फिर जहर दे दो। दोस्तों ये सब पीड़ाएं देखकर ना मन बड़ा विक्षुब्ध होता है कि क्या दलित अत्याचार के लिए बना है, क्या दलित इन लोगों का शोषण सहने के लिए बना है? बड़े बुजुर्गों पर तो ये लोग अत्याचार करते ही हैं, साथ ही साथ घर के छोटे छोटे मासूम बच्चों पर भी ये लोग रहम नहीं खा रहे। हम पाकिस्तान की बात करते हैं, बांग्लादेश की बात करते हैं कि बांग्लादेश में दलितों पर ये हो रहा, वो हो रहा, और जो देश में हो रहा, जो ये सामंती गुंडे जातीय आतंकी जो हमारे देश के दलितों पर शोषण कर रहे हैं, उसका क्या? वो तो किसी को दिखाई नहीं दे रहा। दोस्तों Rajasthan में जिन लोगों ने उस दलित बच्चे को निर्वस्त्र करके पीटा और उसे निर्वस्त्र ही नाचने पर भीड़ के सामने मजबूर किया, दरअसल उन कुछ अपराधियों को पुलिस ने पकड़ लिया है कि उनको भी उसी तरह सबक सिखाया है जिस तरह इन्होंने उस दलित बच्चे के साथ हरकतें की हैं। पुलिस ने भी इन सामंती गुंडों को, इन जातीय आतंकियों को निर्वस्त्र करके सड़कों पर घुमाया है। और इस आतंकियों का नाम मैं आपको बता दे रहा हूं, नाम है छित्तीस गुर्जर, संदीप सिंह, आशीष उपाध्याय और भी दो तीन लोग।
इस अपराध में शामिल थे, जिसको पुलिस वालों ने अच्छी से सबक सिखाया है। लेकिन इन आतंकियों के दिमाग से जो सामंती कीड़ा है वो नहीं जाने वाला ना, कभी नहीं जाएगा। इसके लिए दलितों को ही कोई ना कोई उपाय जरूर ढूंढनी पड़ेगी। मगर मन को ठेस पहुंचाने वाली, दिल को छलनी कर देने वाली इन खबरों के बारे में आप क्या कहोगे, मुझे कमेंट करके जरूर बताना।